Hello friends and dear students, आज हम डिस्कस करेंगे electrolyte use in replacement therapy के अंदर हमारा दूसरा compound that is potassium chloride. Potassium chloride भी एक काफ़ी सिंपल से कंपाउंड है, हम लोगों ने कई बार इसको देखा है, बट इस वीडियो में हम लोग Potassium Chloride का मॉलिक्यूलर फार्मूला, उसके method of preparation, properties, standard, uses इत्यादि को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि पिछले वीडियो में हम लोग ने NaCl देखा था, काफ़ी सिंपल कंपाउंड था, वैसे ही हमारा KCl it is also a salt of potassium and chloride, इसीलिए इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है, पोटेशियम से K और क्लोराइड से Cl, that is KCl। और मॉलिक्यूलर वेट आप इसी फार्मूले से अगर कैलकुलेट करते हैं तो it is around 74.55 gram पर मोल। इसकी जो कैटेगरी है Potassium Chloride जो है हमारा वो electrolyte replenisher. जब हमारे शरीर के अंदर डिहाइड्रेशन होता है, इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी होने लगती है, फिजियोलॉजिकल आयंस खास करके पोटेशियम और क्लोराइड की कमी हो जाती है हमारे शरीर में, तब हम लोग Potassium Chloride को ले सकते हैं। इसीलिए ये क्या है, एक electrolyte replenisher के तरीके से इसका प्रयोग कर सकते हैं। बात करते हैं मेथड ऑफ प्रिपरेशन की, तो सबसे पहला तरीका तो ये है कि इंडस्ट्रियल मेथड हम इसे कह सकते हैं। ये नेचुरल रॉक्स, खास करके जिन चट्टानों का नाम होता है कार्नेलाइट, कार्नेलाइट नाम के चट्टान या मिनरल से हम इसे प्राप्त करते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, इंडस्ट्रियल मेथड। और जो कार्नेलाइट है उसका अगर फार्मूला आप देखें तो it is K C L dot M G C L two dot six H two O. K C L है, इसमें Potassium Chloride है, मैग्नीशियम क्लोराइड है और वाटर है, ये सब कुछ जुड़ करके एक विशेष प्रकार की चट्टान का निर्माण करते हैं, जिस चट्टान को या जिस मिनरल को हम क्या कहते हैं, कार्नेलाइट। अब अगर हमें इसे कार्नेलाइट से बनाना है तो हमें करना क्या है, बहुत ही सिंपल सा तरीका है। जो कार्नेलाइट रॉक्स हैं, जो कार्नेलाइट की चट्टानें हैं, उनको हमें बॉइलिंग वाटर के अंदर क्या करना है, डिजॉल्व करना है। आसानी से वो डिजॉल्व हो जाएगी। अब इसमें एम जी सी एल टू है और अदर इम्प्योरिटीज़ जो हैं वो, अ, एम जी सी एल टू, अ, और अदर जो इम्प्योरिटीज़ हैं उनको हमें अदर से हटाना है, यहाँ से साफ करना है। कुछ अनडिजॉल्व इम्प्योरिटीज़ होंगी, उन्हें हम क्या करना है, फिल्टर ऑफ कर देना है। और जो फिल्ट्रेट हमको मिलेगा उसका हम क्रिस्टलाइजेशन करते हैं बाय कूलिंग। उसको ठंडा करेंगे तो उसमें क्रिस्टल्स आने लगेंगे KCl के, और इन क्रिस्टल्स को ही क्या कर लेना है, हमें अलग करना है और आपको क्या मिल जाएगा, KCl जो है वो प्राप्त हो जाएगा। तो ये क्या है, इंडस्ट्रियल मेथड है जहाँ पे हम कार्नेलाइट चट्टानों से, अ, हमारे Potassium Chloride को प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा तरीका है कि अगर हम लोग लैब में बनाना चाहें तो काफ़ी तरीके हैं वैसे तो, लेकिन मैं दो तरीके आपको दे रहा हूँ। ये है पोटेशियम कार्बोनेट या पोटेशियम बाइकार्बोनेट, अगर आपके पास है लैब में तो हम उसकी रिएक्शन HCl के साथ करा के कंप्लीट कर सकते हैं। These are the basic in nature and this is the acid. हमको सॉल्ट बनाना है तो अगर हम एसिड की रिएक्शन बेस के साथ कराते हैं तो हमें सॉल्ट प्राप्त हो जाता है। तो ठीक उसी तरीके से अगर हमने पोटेशियम कार्बोनेट लेना है, उसे गर्म करेंगे तो हमने आपसे बार बार कहा है जनरली जब हम लोग किसी कार्बोनेट वाले कंपाउंड को लेते हैं तो जब उसे गर्म करते हैं तो उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाती है। तो यहाँ पे सबसे पहला काम कर देते हैं, हम कार्बन डाइऑक्साइड को निकाल ही देते हैं। तो यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड निकल गई। अब बचा क्या, यहाँ बचे के प्लस कितने, दो, तो है ना, तो कितने के प्लस मिलेंगे, दो के प्लस मिलेंगे। यहाँ पे दो मोल हमने HCl ले रखा है तो यहाँ से भी क्या निकलेगा, दो Cl माइनस निकलेगा। तो ये दो Cl माइनस और दो के प्लस क्या बनेगा भाई, KCl बनेंगे। कितने बनेंगे, दो बनेंगे, क्योंकि दो के प्लस थे और दो Cl माइनस थे, दोनों जुड़ गए, क्या बन गया, ये बन गया। अब बचा क्या, यहाँ पे देखिए दो हाइड्रोजन बच रहा है, यहाँ पर से CO2 निकल चुकी है, तो क्या बचा, एक ऑक्सीजन। एक ऑक्सीजन दो हाइड्रोजन अगर मिलते हैं तो आप सोचिए कि क्या बनता है, बहुत ही खतरनाक चीज बनती है, सबको जरूरत है। क्या, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन, भैया वाटर बनता है, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन पानी, ठीक है। तो ये रिएक्शन कंप्लीट हो गई, आपको क्या मिल गया, Potassium Chloride. इसी तरीके से अगर पोटेशियम, कुछ बच्चे मुझसे बार बार लगातार मैसेज कर रहे हैं, खास करके शायद वो डिप्लोमा के बच्चे या फर्स्ट ईयर के कुछ बच्चे, जहाँ पे वो कहते हैं कि सर ये क्वेश्चन मतलब ये रिएक्शन कैसे हो जाती है। बस आपको ध्यान देना है कि अगर इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं जनरली तो वो आयनिक फॉर्म में टूटेंगे और उन आयंस को जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है वो दूसरे मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव के साथ जोड़ देना है। यहाँ से K प्लस निकला, यहाँ से Cl माइनस जुड़ा, इनको दोनों को जोड़ दिया। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे दो है, इसीलिए हमको यहाँ पे दो मोल लेना पड़ा है, ठीक है। अगर हमने यहाँ पे देखिए पोटेशियम बाइकार्बोनेट हम ले रहे हैं तो इसका फॉर्मूला है KHCO3। अब हम यहाँ पर दो नहीं ले रहे हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ से केवल एक K प्लस निकल रहा है, तो हमें Cl भी कितना चाहिए, एक ही चाहिए। तो इन दोनों को आपस में ले लीजिए, क्या बन जाएगा, KCl। बचा क्या, यहाँ पे भी गर्म कर रहे हो तो यहाँ पे भी क्या निकलेगा भैया, CO2 बाहर निकल जाएगी, यहाँ भी निकाल दीजिए, CO2 को बाहर निकाल दीजिए। बचा क्या, यहाँ पर एक H, यहाँ पर एक O, यहाँ पर एक H, तो दो H और एक O क्या बनाएगा, वापस से वाटर ही बनाएगा। तो ये भी बहुत ही सिंपल सी रिएक्शन है, जहाँ पे आप पोटेशियम बाइकार्बोनेट की रिएक्शन अगर HCl के साथ कराते हैं तो, या पोटेशियम कार्बोनेट को HCl के साथ कराते हैं तो आपको Potassium Chloride जो है वो प्राप्त हो जाता है, ठीक है। और अगर कोई कहे कि ये एग्जैक्टली कैसे हुआ, तो यहाँ से K प्लस, यहाँ से HCO3 माइनस और ये H प्लस जोड़ करके H2CO3 बनता है, और इसे हम गर्म कर रहे हैं तो वो वापस से CO2 और H2O में क्या हो जाता है, टूट जाता है। तो ये सर, ये रिएक्शन तो हमारे शरीर के अंदर भी होती है, तो ये हम बाहर से भी कर सकते हैं। नेक्स्ट इज स्टैंडर्ड. स्टैंडर्ड की बात करें तो जो हमारा Potassium Chloride होता है वो अगर ड्राइड बेसिस पे देखा जाए KCl, तो वो नॉट लेस देन 99% और not more than NLT मतलब not less than NMT मतलब नॉट मोर देन 100.5% होना चाहिए as per the dried basis calculation. अब बात करते हैं Properties की, तो जो हमारा KCl है वो जनरली पाउडर्ड फॉर्म में या हम कह सकते हैं, हैं कि क्रिस्टलाइन पाउडर फॉर्म में हमें देखने को मिलता है। अगर हम पाउडर फॉर्म में देखते हैं तो उसे वाइट बोल सकते हैं, क्रिस्टलाइन पाउडर के फॉर्म में देखेंगे तो हम इसे क्या बोलेंगे, कलरलेस बोल देंगे। नेक्स्ट है हमारा टेस्ट। तो टेस्ट क्योंकि हमने कहा ये सलाइन है तो माइल्डली जो है इसका सलाइन टेस्ट होता है, सॉल्ट जैसा टेस्ट इसका आता है। ऑर्डर की बात करें तो इसमें भी कोई ऑर्डर नहीं होती, it is also odourless. Solubility की बात करें तो वाटर में तो सॉल्युबल है, लेकिन ईथर, इथेनॉल जैसे और सॉल्वेंट्स में इनसॉल्युबल होता है।
यूजेस की बात करें तो हमने पहले ही बताया इसकी कैटेगरी की, ये एक electrolyte replenisher है, तो ये डिहाइड्रेशन या हाइपोकैलेमिया की कंडीशन को काम कर, को ठीक करने के यूज़ में आता है। देखिए डिहाइड्रेशन मतलब आपके शरीर के अंदर वाटर और इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी हो रही है तो उसे हम क्या कहेंगे, डिहाइड्रेशन। और हाइपोकैलेमिया मतलब आपके शरीर के अंदर कैल्शियम की डेफिशिएंसी हो रही है, जितना लेवल होना चाहिए कैल्शियम का उतना नहीं है, तो उसे उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, हाइपोकैलेमिया, जो हमने पिछले टर्न पे डिस्कस भी किया था इसको। तो ये उस electrolyte replenisher के रूप में इन प्रॉब्लम्स को ठीक करने के काम में आता है। इसके साथ ही साथ ये हाइपोकैलेमिक एल्कलोसिस हो रही है आपके शरीर के अंदर, जो है हाइपोकैलेमिक मतलब जो कैल्शियम वो सॉरी क्लोराइड आयंस हैं उनकी कमी हो रही है, जिसकी वजह से एल्कलोसिस कॉज हो रही है, बेसिक चीज़ों की मात्रा बढ़ रही है, तो इसका भी ट्रीटमेंट और पोटेशियम डेफिशिएंसी में तो इसका प्रयोग हम करेंगे, क्योंकि यहाँ से के प्लस मिल रहा है तो पोटेशियम की डेफिशिएंसी को दूर कर लो, हाइपोकैलेमिया को दूर कर लो, और अगर सी एल माइनस मिल रहा है तो हाइपोकैलेमिक जो कंडीशंस हैं या हाइपोकैलेमिक जो हमारे एल्कलोसिस है उसका ट्रीटमेंट कर लो। ये जो हमारा के सी एल होता है ये डायरेटिक Properties भी शो करता है, जैसे के आई करता है, जो पोटेशियम आयोडाइड है वो भी जो है डायरेटिक एक्टिविटी शो करता है, तो हमारा के सी एल जो है वो भी जो है डायरेटिक एक्टिविटी शो करता है, यूरिन के आउटपुट को इंक्रीज करने के काम में आता है। एक बहुत ही अच्छा इसका यूज़ है कि ये माइस्थीनिया ग्रेविस की जो ट्रीटमेंट है उसको करने में भी काम आता है, क्योंकि पोटेशियम जो है वो हमारे शरीर में मसल्स के आ, क्या नाम है टर्गिडिटी को या मसल्स की जो कॉन्ट्रैक्टिलिटी है उसको बनाने के काम में आता है। तो मास्टेनिया ग्रेविस एक ऐसी कंडीशन है जहां पर आपकी जो मसल्स हैं, जो खास करके वॉलेंट्री मसल्स हैं, वो काफ़ी जल्दी थक जाती हैं या वो उसमें वीकनेस आ जाती है, तो इस प्रॉब्लम को हम मास्टेनिया ग्रेविस करते हैं। और इसका जो ट्रीटमेंट है वो हम पोटेशियम की डेफिशिएंसी को दूर करके कम कर सकते हैं, तो के सी एल का प्रयोग जो है वो मास्टेनिया ग्रेविस के ट्रीटमेंट में भी हम करते हैं। इसके साथ ही साथ ये हमारे डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट जो प्रिपरेशंस हैं उनमें इनका प्रयोग करते हैं, जैसे कि O R S oral rehydration salt जो पाउडर आता है मार्केट में आपको मिलता है इलेक्ट्रॉल इत्यादि के नाम से, वहाँ पे आप देखोगे तो Potassium Chloride जो है वो सोडियम क्लोराइड के साथ आपको देखने को मिलता है। साथ ही साथ ये सोडियम क्लोराइड इंजेक्शंस या रिंगर सोल्यूशन इत्यादि में भी एक इंग्रेडिएंट के तरीके से हमारा Potassium Chloride जो है वो यूज़ होता है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक, बहुत ही सिंपल सा टॉपिक था, बट टॉपिक है सिलेबस में तो पढ़ना ही है। तो काफ़ी लोगों का मैसेज आ रहा था इसको पढ़ा दीजिए, तो मैंने कहा लाओ पढ़ा ही देते हैं क्योंकि बचा हुआ था, तो ये कंप्लीट हो गया अब आपका। और कैल्शियम ग्लूकोनेट हमने पहले ही पढ़ रखा है, तो तीन ही आपके इलेक्ट्रोलाइट्स हैं और तीनों हम लोगों ने आज ख़त्म कर लिए। अब एक चीज़ इसमें ज़रूरी ये है कि अगर इससे रिलेटेड कोई प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हमने आप लोगों के लिए एक एप्लीकेशन, Mobile Application लॉन्च किया जिसको हम लोग लगातार अपडेट भी कर रहे हैं, बहुत सारा काम लगता है लेकिन कर रहे हैं उसको। तो वो जो आपका Mobile Application है उसका नाम है doctor P K S doctor M P S classes. P K S मतलब पर्जन्य कुमार शुक्ला, एम पी एस मतलब महेंद्र प्रताप सिंह, हमारे दो लोग जो हम दो लोग हैं, हम दोनों लोग के नाम पे doctor P K S and doctor M P S classes के नाम से आप गूगल स्टोर पे सर्च करके, प्ले स्टोर पे सॉरी, और वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, या उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसका जो PDF है ये वहाँ पे भी मिलेगा आपको, यहाँ पे भी मिलेगा आपको, टेलीग्राम पे भी मिलेगा, यानी कि डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी इसकी लिंक। और अगर इससे रिलेटेड कोई प्रश्न है तो वापस से पूछिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।